हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा पाँच की हिंदी की पाठ्यपुस्तक रिमझिम का पाठ चावल की रोटियाँ। तो इस वीडियो में हम पाठ को पढ़ेंगे और उसको समझेंगे। जो भी मुश्किल शब्द आए हैं उनके मैं आपको अर्थ बताऊंगी और आप अच्छे से समझते जाइए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अपना पाठ, जिसका नाम है चावल की रोटियाँ। चावल के बारे में तो आप सब बच्चे जानते ही हैं। जैसे आप कभी मम्मी आपके लिए नमकीन चावल बनाती है, कभी मीठे चावल बनाती है, है ना, कभी जीरा राइस बना देती है। तो एक लड़के की मम्मी ने चावल की रोटियां बनाई हुई थी, है ना, उसी के बारे में ये कहानी है। और उस बच्चे को वो चावल की रोटियां बहुत अच्छी लगती थी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अपनी कहानी और सुनते हैं। तो ये क्या है, ये एक नाटक है। जैसे आप नाटक देखते हैं ना, तो नाटक में क्या होता है, जैसे आप स्कूल में, अपने स्कूल में नाटक देखते हैं, जब बच्चे नाटक करते हैं तो क्या होता है, पहले एक पर्दा लगा दिया जाता है, उसके बाद बच्चे हैं ना पीछे तैयारी करके बैठ जाते हैं और फिर बाद में पर्दा हटता है तो आप वहाँ पर सीन देखते हैं कि कौन क्या कर रहा है और फिर नाटक शुरू हो जाता है। तो उसमें जो नाटक में पार्टिसिपेट करते हैं बच्चे, जो भाग लेते हैं, उनको क्या बोलते हैं, पात्र। क्या बोलते हैं, पात्र। जो बच्चे नाटक में भाग लेते हैं, जो वहाँ पर एक्टिंग कर रहे होते हैं स्टेज पर, तो उसको क्या बोलते हैं, पात्र। तो सबसे पहले पात्रों का परिचय करवाया जाता है कि कौन क्या बन रहा है, कौन क्या बन रहा है। तो इस नाटक में भी कौन किसका रोल करेगा, तो देखिए, एक का नाम है कोको, जो आठ साल का एक बर्मी लड़का है। बर्मी यानी कि आपको पता है बर्मा एक देश का नाम है जो हमारे भारत देश के साथ में लगता हुआ, जैसे आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये जो भारत देश के साथ में है ना, अलग से कलर दिखाया गया है, तो ये है बर्मा देश, ठीक है, इस देश का नाम है बर्मा। तो ये एक बर्मा की ही कहानी है, यानी कि बर्मा देश से ही ये कहानी ली गई है। तो एक लड़के का नाम है कोको, थोड़ा सा मोटा है वो। अगला है पात्र नीनी। नीनी एक नौ साल का वही बर्मी लड़का है, यानी कि बर्मा से ही एक लड़का है। और वो कौन है नीनी, कोको का दोस्त है। अगला लड़का है तीनसू। तीनसू कौन है, बर्मा का ही एक लड़का है जो कोको का दोस्त का रोल प्ले करेगा। अगला मीमी। मीमी भी सात साल का एक लड़का है, कोको का दोस्त है। तो देखिए आपने देखा ये सारे आसपास एक ही लगभग आठ साल का, नौ साल का, सात साल का। आपने भी देखा होगा आपकी क्लास में क्या होता है, आपके जो क्लासमेट होते हैं, आपके जो जैसे मान लिया आप पाँचवीं कक्षा में पढ़ते हैं तो लगभग पाँचवीं के सभी बच्चे इतने ही उम्र के होते हैं। आप अगर नौ साल के हैं तो पाँचवीं के बच्चे ही इतनी उम्र साल के होंगे, नौ साल का, दस साल का या ग्यारह साल का, है ना। तो ये दोस्त हैं आपस में सारे।
और एक है उबातुन। उबातुन यानी कि एक दुकान का जो आपने देखा होगा, जो दुकानदार होता है, जो हेड होता है, ठीक है ना, दुकान का प्रबंधक होता है, जो दुकान की देखरेख करता है, जिसकी दुकान होती है। तो इसका अभिनय कोई लंबे कद का लड़का नकली मूछें और चश्मा लगाकर कर सकता है। अब देखिए, जो नाटक में जो लड़का है, वो जो दुकान का प्रबंधक बना हुआ है उबातुन, वो क्या है, एक लंबा लड़का। जैसे आपकी क्लास में से मान लिया अगर छोटे बच्चे हैं, सारे रोल कर रहे हैं, तो हम ट्वेल्थ क्लास का बच्चा ले सकते हैं ना, अगर हमने नाटक बनवाना है तो। तो अभिनय करना यानी कि एक्टिंग करना, ठीक है। तो उसने क्या किया है, अब अंकल बनेगा वो दुकान वाला, आपने देखा होगा दुकानदार है, उसकी मूछें भी होती हैं, तो वो बड़ी एज का होता है। तो लंबे से लड़के ने क्या किया है, नकली मूछें लगा ली हैं और चश्मा पहन लिया है, तो जिससे वो दुकान का रोल, दुकानदार का रोल कर पाएगा, ठीक है। एक सादा कमरा, अब देखिए जब वो पर्दा हटता है तो क्या सीन दिखाई देता है वहाँ पर, आप क्या देख पाते हैं, एक सादा सा कमरा, सादा यानी कि बिल्कुल सिंपल सिंपल, ज़्यादा सजावट नहीं है। दीवारों पर बांस की चटाइयाँ, आपने देखा होगा ना, बांस की चटाइयाँ लगा देते हैं ताकि अंदर धूप ना आए, बारिश ना आए, है ना। तो उनकी दीवारों पर भी बांस की चटाइयाँ लगी हुई थी। एक दीवार के सहारे रखी अलमारी, उस दीवार में एक दीवार के साथ में क्या रखी हुई थी, अलमारी। आप बच्चों ने भी देखा होगा, आपकी मम्मी क्या करती है, दीवार के साथ अलमारी लगा देती है, अलमारी में आप बच्चे सामान रख सकते हैं। और अलमारी के ऊपर रेडियो, ये देखिए रेडियो क्या होता है, रेडियो जिसमें ये पुराने ज़माने में चलता था, अब आजकल ज़्यादा नहीं चलता है। किसी किसी के घर में अगर आप गांव में जाएंगे तो मिल जाएगा, वैसे बाकी आजकल नहीं सुनते हैं। रेडियो में लोग प्रोग्राम सुनते थे, है ना। आजकल टीवी का प्रचलन ज़्यादा हो गया है तो टीवी देख लेते हैं। चाय की केतली, ये देखिए ऐसी केतली तो आपने ज़रूर देखी होगी, अगर किसी दुकान पर, ढाबे पर अगर आप कहीं गए हैं घूमने और रास्ते में अगर आप चाय पीने लगे तो ऐसी केतली ज़रूर देखी होगी आपने। कुछ कप और खाली गुलाबी फूलदान रखा है। कुछ कप, कप किस लिए, चाय पीने के लिए, और खाली गुलाबी फूलदान, एक फूलदान, फूलदान यानी कि जिसमें आप फूल रखते हैं उसको बोलते हैं फूलदान, पोट बोलते हो जिसको आप इंग्लिश में। वो खाली है यानी कि उसमें अभी फूल नहीं रखे हुए हैं। कमरे के बीच फर्श पर एक चटाई बिछी है, ठीक है, फर्श पे बीच में क्या है, चटाई बिछी हुई है। कई बार क्या होता है, बच्चों को पढ़ाई करनी होती है तो वो बीच में फर्श पर चटाई बिछा लेते हैं और चटाई पर बैठकर पढ़ाई करते हैं। जिसके ऊपर कम ऊंचाई वाली गोल मेज रखी हुई है। अब देखिए बच्चों को पढ़ाई करनी है तो उस टेबल की क्या है, गोल टेबल है और उसकी ऊंचाई कम है। उस कमरे में दो दरवाजे हैं, ठीक है, एक दरवाज़ा पीछे की ओर खुलता है और दूसरा एक किनारे की ओर। पंछियों के चहचहाने के साथ साथ पर्दा उठता है। अब देखिए जैसे ही पर्दा उठता है तो जो आवाज़ आ रही है वो ऐसे लग रहा है जैसे पंछी चहचहा रहे हैं, यानी कि पक्षी जैसे आवाज़ करते हैं, चिड़िया ची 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 करती है। बहुत सारे पक्षियों की जब आवाज़ आती है तो है उसको बोलते हैं पक्षियों का चहचहाना।
दूर कहीं मुर्गा बांग देता है, आपने सुना होगा, सुबह सुबह जब उठते हैं उस टाइम पे या शाम के टाइम पे मुर्गा क्या करता है, बांग देता है। जो मुर्गा आवाज़ बोलता है कुकड़ू कू, तो इसको बोलते हैं बांग देना। मुर्गा बहुत ज़ोर ज़ोर से बोलता है, सब लोगों को पता चल जाता है और सुबह के टाइम में लोगों को ये कहते हैं कि उठाने के लिए बांग देता है। कुत्ता भौंकता है, ठीक है, जो कुत्ता आवाज़ करता है तो उसको क्या बोलते हैं, कुत्ता भौंकता है, भो भो, तो इसको बोलते हैं भौंकना। कहीं प्रार्थना की घंटियां बजती हैं, प्रार्थना की घंटियां जैसे आपने देखा होगा, आप सुबह उठते तो क्या होता है, मंदिर में घंटियों की आवाज़ आ रही होती है ना, क्योंकि सुबह सुबह जो पुजारी लोग होते हैं या बाकी लोग होते हैं वो क्या करते हैं, मंदिर में पूजा करते हैं। कोको आता है, जमाई लेकर अपने को सीधा करता है। अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, ऐसे दिखाया गया है कि एक लड़का है वो सो करके अभी उठा है, तो बच्चा जब उठता है तो क्या करता है, मुंह खोल के बड़ी सी जो उबासी लेता है ना, जमाई लेता है, अपने पूरे शरीर को ऊपर नीचे खींचता है, है ना, टेढ़ा मेढ़ा करता है। तो जमाई लेकर वो ऐसे अपने ऊपर हाथ करके जमाई लेता है। तो ये दिखाया गया है किसका, जब पर्दा उठता है तो वहाँ पर क्या सीन आपने देखा, तो ये सीन है। अब यहाँ से नाटक शुरू होता है, तो चलिए सुनते हैं इस नाटक को। कोको, अब देखिए जिस लड़के का नाम है वो क्या बोलता है। अब कोको के नाम के आगे लिखा हुआ है, इसका मतलब ये कोको बोल रहा है, ठीक है ना। तो बच्चे नाटक में क्या करते हैं, माइक्रोफोन ये लगा लेते हैं, माइक, कॉलर माइक वाला, और फिर बोलते हैं ताकि सबको आवाज़ सुनाई देती है। तो जिसका भी नाम लिखा है उसके बाद कुछ लाइनें लिखी हुई हैं, इसका मतलब है कि वही बच्चा बोल रहा है। तो सबसे पहले कोको बोलता है, माता पिता धान लगाने खेतों में चले गए हैं, ठीक है। वो कहता है कि मेरे मम्मी पापा तो धान लगाने के, धान समझते हैं ना, चावल जिसमें से निकालते हो आप लोग, तो चावल की जो पौध होती है उनको बोलते हैं धान, ठीक है। ग्रीन ग्रीन कलर के आपने खेतों में भी देखे होंगे पौधे। तो उसके मम्मी पापा क्या है, धान लगाने के लिए खेतों में चले गए हैं। तो वो अभी लेट उठा है। जब तक माँ खाना बनाने के लिए लौट कर नहीं आती, मुझे घर की देखभाल करनी है। अब देखिए वो लड़का सो रहा था, तो उसके मम्मी पापा खेत में चले गए, तो वो कह रहा है कि जब तक मेरी माँ नहीं आती तब तक मैं घर पे रहूँगा और घर की देखभाल करूँगा। हम्म हम्म हम्म, इसका मतलब है कि बच्चा जमाई ले रहा है, उबासी ले रहा है, ठीक है, वो अभी अभी उठा है अभी। देखता हूँ माँ ने नाश्ते में मेरे लिए क्या बना कर रखा है। वो लेट उठा था तो उसको भूख लगी हुई थी, नाश्ता यानी कि सुबह का खाना। तो वो सोच रहा है कि अब मैं देखता हूँ कि माँ ने सुबह के खाने के लिए क्या बना कर रखा हुआ है मेरे लिए। वह अलमारी की तरफ जाता है और उसे खोलकर देखता है, जो सामने अलमारी लगी हुई थी दीवार के साथ, एक तस्तरी निकाल कर देखता है। तस्तरी यानी कि प्लेट। जब उसने अलमारी खोली तो उसने देखा कि एक प्लेट रखी हुई है और उस प्लेट में चावल की चार रोटियां, उसकी माँ ने उसके लिए चावल की चार रोटियां बनाकर प्लेट में रख के अलमारी में रख दी थी। तो जैसे ही उसने अलमारी खोली तो उसने देखा प्लेट में चार चावल की रोटियां रखी हैं। वह होठों पर जीभ फेरता है और मुस्कुराता है। देखिए, जब आपका मनपसंद कोई चीज़ आपको दिख जाए, जैसे आप फ्रिज खोलते हैं और आपको आइसक्रीम खाने का मन हो रहा हो और मम्मी ने रख रखी हो आइसक्रीम, तो आप क्या करेंगे? आपके मुंह में पानी आ जाएगा, आप होठों पर जीभ फेरते हैं, है ना, और अंदर ही अंदर मुस्कुराते हैं, क्योंकि आपकी जो आपको चाह चाहना थी जिस चीज़ की, वही आपको मिल जाती है। कोको, आहा मज़ा आ गया चावल की रोटियां, ठीक है ना, क्योंकि उसको मज़ा आ गया था देख करके ही। मेरी मनपसंद चीज़, यानी कि कोको को बहुत ज़्यादा पसंद थी चावल की रोटियां। वह पेट मलता हुआ रोटियों को मेज पर रखता है और बैठ जाता है। देखिए, उसको लेट उठा था तो उसको भूख लगी हुई थी, तो क्या करते हैं, जब भूख लगी होती है तो पेट पर हाथ फेरते हैं ना कि अभी मैं खाऊंगा और मेरा पेट भर जाएगा। उसने क्या किया, वो प्लेट उठा करके मेज पर रख ली। कोको, आज तो डट कर नाश्ता होगा। डट कर यानी कि या चार रोटियां थी उसके लिए, तो वो कह रहा है कि आज तो पूरा भर पेट, यानी कि मैं बहुत ज़्यादा खाऊंगा। वह एक रोटी उठाकर मुंह में डालने लगता है, यानी कि जैसे आप रोटी लेते हैं तो पहला ही वो निवाला तोड़ रहा होता है, पहला टुकड़ा तोड़ते हैं ना आप, उसको बोलते हैं निवाला, तो वो ऐसे तोड़ करके अपने मुंह में डालने को ही होता है, तभी कोई दरवाजे पर दस्तक देता है। दस्तक देना यानी कि जब बाहर से कोई दरवाज़ा खटखटाता है तो उसको बोलते हैं दस्तक देना, ठीक है। तो इतने में किसी ने बाहर से दरवाज़ा खटखटा दिया, जैसे ही वो रोटी खाने ही वाला था, उसने अभी खाना शुरू नहीं किया था। नीनी, अब क्या है, नीनी यानी कि वो उसका दोस्त है जो। कोको, ए कोको दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ नीनी। तो नीनी क्या बोलता है, जोर जोर से एकदम से तेज़ तेज़ बोलता है वो, कोको दरवाज़ा खोलो, मैं नीनी हूँ, ठीक है। वो बाहर से बता रहा है कि मैं नीनी हूँ, दरवाज़ा खोल दो। अब कोको क्या करता है, सोच रहा है वो, गजब हो गया, यह तो बुक्कड़ नीनी है, उसकी नज़र में रोटियां पड़ी तो ज़रूर मांगेगा, मैं ही इन्हें छिपा देता हूँ। अब देखिए, वो उसकी मनपसंद चीज़ थी। जैसे मान लिया आपकी मनपसंद चीज़ है आइसक्रीम, आपने देखा कि मम्मी ने फ्रिज में आइसक्रीम रखी है, आप निकाल कर खाने ही वाले थे कि आपके दोस्त ने आकर आपकी घंटी बजा दी दरवाजे की, तो आप क्या सोचेंगे? अगर आपका दोस्त बोलता है कि मैं हूँ दरवाज़ा खोलो, तो आप क्या सोचते हैं? कई बार कहीं इसके साथ मुझे आइसक्रीम शेयर ना करनी पड़ जाए, तो क्या करते हैं बच्चे, सोचते हैं कि थोड़ी देर के लिए इसको छुपा करके रख देता हूँ, इसके जाने के बाद खाऊंगा। तो उसकी भी मनपसंद चीज़ थी वो चावल की रोटियाँ, तो उसने क्या किया, उसने सोचा कि ये नीनी तो भूखड़ है, है ना, यानी कि वो अगर देखेगा तो वो मांग लेगा कि मेरे को भी दे दो एक चावल की रोटी, मैं भी खा लेता हूँ, उसको भी अच्छी लगती होंगी। तो उसने कहा मैं इनको छिपा देता हूँ कहीं। नीनी, अब नीनी क्या बोलता है, दरवाज़ा खोलो कोको, तुम क्या कर रहे हो, इतनी देर लगा दी। अब देखिए कोको क्या करने लग गया, कोको सोचने में बिजी हो गया था, तो दरवाजे, वो ये सोच रहा था कि मैं रोटियों को कहाँ छिपाऊँ, तो वो दरवाज़ा खोलने में लेट कर रहा था, तो इसीलिए नीनी बोल रहा है कि कोको तुम क्या कर रहे हो, इतनी देर लगा रहे हो, दरवाज़ा खोलो जल्दी से। अब कोको क्या करता है, सोच रहा है अभी भी, मैं इन्हें कहाँ छिपाऊँ, कहाँ छिपाऊँ, वो सोच रहा है बार बार। रेडियो की तरफ देखकर, जैसे आपने देखा कि अलमारी के ऊपर रेडियो रखा हुआ था, है ना? तो वो रेडियो की तरफ देखता है, मैं तस्तरी को रेडियो के पीछे छिपा दूंगा, ठीक है। वो सोचता है कि मैं ये प्लेट है जो चावल की रोटियां जिसमें रखी हुई है, इसको रेडियो के पीछे रख देता हूँ जो अलमारी के ऊपर रखा हुआ है। जोर से, अब जोर से बोलता है वो, अभी आता हूँ नीनी, जरा रुको, ठीक है। वो सोच रहा था कि रोटियां कहाँ छिपाऊँ, फिर उसने देखा कि अलमारी के ऊपर रेडियो रखा हुआ है, तो उसने सोचा मैं रेडियो के पीछे छिपा देता हूँ इस प्लेट को, ठीक है। और उधर में मुंह से क्या कर रहा है, जोर से आवाज़ देता है नीनी को कि नीनी अभी रुक जाओ जरा, मैं आ रहा हूँ। कोको आओ नीनी अंदर आ जाओ। अब नीनी अंदर आ जाता है। देखो अब दरवाज़ा खोला कोको ने और उसने कहा आ जाओ नीनी अंदर आ जाओ। अब नीनी अंदर आ गया। अब नीनी क्या बोलता है, दरवाज़ा खोलने में इतनी देर क्यों लगाई, ठीक है, कि तुमने इतनी देर क्यों लगा दी दरवाज़ा खोलने में, बहुत देर हो गई मुझे बाहर खड़े खड़े। अब कोको कहता है कुछ खास नहीं, मैंने अभी अभी नाश्ता किया और मुंह धोने लग गया था, बोलो सुबह सुबह कैसे आना हुआ। अब देखिए उसने झूठ बोल दिया। उसने क्या बोला कि मैं अभी सुबह का खाना करके यानी कि नाश्ता करके और मुंह धोने चल गया था। आप भी करते हैं ना, खाना खाने के बाद क्या करते हैं, हाथ धोते हैं, कुल्ला करते हैं, ठीक है। तो उसने भी यही बोला कि मैं मुंह धोने लग गया था। अब वो बताओ तुम सुबह सुबह क्यों आए हो। अब नीनी कहता है कि क्या यह मत कहना कि तुम भूल गए थे, परीक्षा के बारे में रेडियो पर खास सूचना आने वाली है। देखिए मैंने आपको बताया था उस टाइम पर रेडियो का बहुत ज़्यादा प्रचलन था, टीवी नहीं होता था लोगों के घरों में। तो उसने कहा कि परीक्षा के बारे में यानी कि पेपर के बारे में ज़रूर उस टाइम पर कुछ अनाउंसमेंट होने वाला था, कुछ बात बताने वाले थे वो रेडियो पर, ठीक है। तो इसीलिए उनको बताया गया होगा पहले दिन स्कूल में, तो इसीलिए नीनी उसके घर आया था क्योंकि उनके घर में रेडियो था कोको के घर में। अब कोको क्या कहता है, अब देखिए कोको ने क्या किया था, आपको पता है कि रेडियो के पीछे चावल की जो रोटियां थी वो छिपा रखी थी उसने। तो कोको को ये लगा कि वो रेडियो अगर उठाएगा तो उसको चावल की रोटियां दिख जाएंगी। तो कोको कहता है लेकिन तुम्हारे घर में भी तो रेडियो है, ठीक है ना। तो नीनी कहता है वह खराब है इसलिए सोचा तुम्हारे रेडियो पर सुनूंगा। नीनी गोल मेज के पास बैठ जाता है। अब देखिए नीनी ने क्या किया, वो मेज के पास बैठ गया और उसने कहा कि हमारे घर का जो रेडियो है वो ख़राब है, इसलिए मैं तुम्हारे घर में आया हूँ कि तुम्हारे रेडियो से हम वो सुनेंगे सूचना। अब नीनी कहता है रेडियो उठाकर यहीं ले आओ ताकि हम आराम से लेटे लेटे सुन सके। वो चटाई के पास बैठ जाता और कह रहा हम लेट जाते हैं, आप रेडियो ले आओ और हम सुनेंगे। अब कोको कहता है नीनी हमारे रेडियो में भी कुछ खराबी है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि उसने पीछे चावल की रोटियां छिपा रखी थी और अगर वो रेडियो उठाता तो चावल की रोटियां नीनी को दिख जाती, तो इसलिए वो भी बहाना कर रहा है कि हमारे रेडियो में भी खराबी आ गई है। नीनी कहता है आओ कोशिश करके देखें, मैं उठा कर ले आता हूँ। वो कहता है कि चलो देख तो लेते हैं एक बार। नीनी अलमारी की तरफ जाने लगता है। ये कहकर नीनी क्या करता है, उठ करके वो रेडियो लेने के लिए अलमारी की तरफ जाता है। लेकिन कोको क्या करता है, नहीं नहीं नीनी इसे मत छूना, छुओगे तो करंट लग जाएगा। वो एकदम से कोको उसको रोक देता है, ठीक है ना। आपको पता ही चल गया कि क्यों रोकता है। वो नहीं चाहता था कि कोको वो नीनी रेडियो के पास जाए। उसने कहा नहीं नहीं नहीं, अगर आप इसको छुओगे तो करंट लग जाएगा, ठीक है।
अब नीनी रुक जाता है ये सुन करके। नीनी को क्या पता था कि वो झूठ बोल रहा है। नीनी, मैंने तो इसे छू ही लिया था भाई, मैं वह खबर ज़रूर सुनना चाहता हूँ। तिनसु के घर जाता हूँ, तुम आओगे? तो देखिए वो बहुत उतावला था वो सूचना सुनने के लिए, शायद कोई ज़रूरी सूचना होगी। तो उसने कहा कि मैं तो इसे छूने ही वाला था, बच गया, अगर मैं हाथ लगा देता तो करंट लग जाता। तो उसने कहा मुझे तो खबर ज़रूर सुननी है, तो मैं तिनसु के घर चला जाता हूँ। उनका एक दोस्त है तिनसु, तो वो कहता है कि मैं तिनसु के घर चला जाता हूँ और तुम भी चलोगे क्या? तो कोको कहता है नहीं, आप चलो, अच्छा फिर मिलेंगे। नीनी तेज़ी से बाहर निकल जाता है। तो ये कहकर नीनी चला जाता है और कोको कहता है नहीं, मैं नहीं चलूँगा तुम्हारे साथ, ठीक है तुम जाओ, मैं हम फिर मिलते हैं। कोको गहरी सांस लेकर, अब देखिए कोको ने जैसे ही दरवाज़ा बंद किया तो उसको लगा ओहो बच गया है ना, अगर नीनी रेडियो के पास जाता और चावल की रोटियां देख लेता तो मेरी रोटी मांग लेता एक, ठीक है। तो उसको अच्छा लगा थोड़ा सा कि नीनी को पता नहीं चला उसकी रोटियों के बारे में। बाल बाल बचे, बाल बाल बचे यानी कि थोड़ी सी, थोड़े से बच गए, है ना, वो रेडियो के पास पहुंचने ही वाला था। अब चलकर नाश्ता किया जाए, मेरे पेट में चूहे दौड़ने लगे हैं। चूहे दौड़ना यानी कि बहुत ज़ोर से भूख लगना। जब आपकी कोई पसंद की चीज़ होती है तब आपको और ही ज़्यादा ज़ोर से भूख लग जाती है, पता है ना। तो इसी को बोलते हैं पेट में चूहे दौड़ना। कोको तस्तरी उठाकर मेज के पास आता है, एक रोटी उठाकर खाने लगता है, तभी दरवाजे पर दस्तक सुनाई देती है। अब देखिए जैसे ही उसने सोचा मैं फिर से रोटी खाऊं, इतनी देर में जैसे वो प्लेट उठाकर लाया, इतनी देर में फिर से दरवाजे पर किसी ने दरवाज़ा खटखटा दिया। कोको, अब कोको क्या कहता है, उसने तस्तरी रखी मेज पर, जाने अब कौन आ टपका, ठीक है। उसको बहुत ज़ोर से भूख लगी थी, वो खाना चाहता था लेकिन वो किसी को देना भी नहीं चाहता था, वो अकेले अकेले खाना चाहता था। तो अब वो सोच रहा है अब कौन आ गया। मिमी, कोको दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ मिमी। अब उसका दोस्त आ गया, दूसरा दोस्त मिमी। वो कहता है कोको जल्दी से दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ दरवाजे पर, मिमी। कोको, बाप रे, यह तो मिमी है, उसे चावल की रोटियां मेरी ही तरह बहुत अच्छी लगती हैं और वह हमेशा भूखी होती है। ये इसका मतलब मिमी एक लड़की का नाम है। मुझे रोटियां छिपा देनी चाहिए, लेकिन कहाँ, वह तो खाने की चीज़ें ढूंढने के लिए सारे कमरे में तलाशी लेगी। अब देखिए मिमी क्या है, मिमी को भी चावल की रोटियां बहुत पसंद है और जब वो वो सोच रहा है कि अगर वो कमरे में आएगी और उसे चावल की रोटियों की महक आ गई तो वो तो सब जगह ढूंढ लेगी, ठीक है। अब वो सोच रहा है कि अब रोटियों को कहाँ छिपाऊँ मैं। कमरे की तलाशी लेगी, तलाशी लेना यानी सब जगह ढूंढना, ठीक है ना। मिमी फिर दरवाज़ा खटखटाती है क्योंकि कोको सोचने में देर लगा देता है ना, वो दरवाज़ा जल्दी से नहीं खोलता है। कोको दरवाज़ा खोलो ना, इतनी देर क्यों लगा रहे हो? तो मिमी फिर से दरवाज़ा खटखटाती है और ज़ोर से बोलती है कि जल्दी से दरवाज़ा खोलो।
कोको, कहाँ छिपाऊं कहाँ छिपाऊं? अब फिर से वो सोच रहा है कि मैं इनको कहाँ छिपाऊं रोटियों को। कमरे के चारों तरफ देखकर ठीक इस फूलदान के अंदर छिपा देता हूँ। देखिए जो खाली फूलदान रखा हुआ था उसमें आपको पता है फूल नहीं थे, है ना। तो वो सोचता है कि कहाँ छिपाऊँ कहाँ छिपाऊँ। फिर उसने देखा कि फूलदान है तो उसने सोचा फूलदान के अंदर रख देता हूँ। कोको फूलदान में तस्तरी रखकर दरवाज़ा खोलता है। मिमी कागज़ में लिपटा बंडल उठाए कमरे में आती है। देखिए जैसे ही कोको ने फूलदान में अपनी तस्तरी यानी कि प्लेट में जो रखी थी रोटियां वो छिपा दी और उसने दरवाज़ा खोला तो मिमी के हाथ में क्या था? मिमी के हाथ में एक कागज़ था, ठीक है, उसमें लिपटे हुए बंडल उठाए कमरे में आती है। कागज़ में लिपटा बंडल यानी कि देखिए जैसे आपकी मम्मा परांठा बना देती है तो क्या करती है मम्मा, फॉइल पेपर में लपेट करके उसको गोल गोल रोल बना करके बंडल जैसा बना देती है, ठीक है। तो मिमी के हाथ में भी ऐसा ही एक रोल था, गोल गोल। मिमी दरवाज़ा खोलने में इतनी देर क्यों कर दी? अब वो पूछती है कोको से। तो कोको क्या कहता है, मैंने अभी अभी नाश्ता किया था और मुंह धोने लग गया था, ठीक है। वो फिर से झूठ बोल देता है। उसने उसको लगा कि मिमी भी जल्दी चली जाएगी तो वो उसको भी झूठ बोल देता है कि मैंने अभी अभी नाश्ता किया था और मैं मुंह धोने लग गया था। आओ बैठो। कोको और मिमी मेज़ के इर्द गिर्द बैठ जाते हैं। मेज़ के इर्द गिर्द यानी दोनों मेज़ के पास बैठ जाते हैं। मिमी, मुझे अभी अभी तुम्हारे माता पिता मिले थे, ठीक है। जब उसके मम्मी पापा खेत में जा रहे होंगे तो मिमी को मिल गए होंगे रास्ते में। तो तुम्हारी माताजी ने कहा कि तुम्हारे लिए चावल की कुछ रोटियां रखी हैं। देखिए उसकी मम्मी ने उसको जिक्र कर दिया होगा मिमी को कि तुम्हारे आ, मैंने है ना कोको के लिए चावल की रोटियां रखी हैं अलमारी में। तो मिमी को चावल की रोटियां बहुत पसंद थी तो इसीलिए मिमी उसके घर आई है, ठीक है। अब कोको फंस गया है ना। कोको को लगा कि अब अगर बताऊंगा तो ये मिमी तो मेरी रोटी खा जाएगी, क्योंकि उसको भी चावल की रोटियां बहुत पसंद है और इसको तो पता भी है कि मम्मी ने चावल की रोटियां बनाई है, तो इसको तो मैं झूठ भी नहीं बोल सकता। तो अब वो क्या बहाना करता है, कोको कहता है चावल की रोटियां हाँ थी तो, लेकिन मैंने सब खा लिया। वो झूठ बोल देता है, फिर से झूठ बोलता है। वो कहता है चावल की रोटियां तो बनाई थी मेरी मम्मी ने, लेकिन मैंने तो सारी खा ली, ठीक है। मिमी कहती है एक भी नहीं बची। अब देखिए उसकी भी बहुत अच्छी लगती थी उसको, तो वो एकदम से बोलती है, ठीक है। जैसे मान लिया आपकी मम्मी ने बोला आपको कि दो चॉकलेट दे दी आपको, ठीक है, और वो आपके भाई को बता देती है चलो मैंने फ्रिज में ना चॉकलेट रखी है, आप जा कर के खा लेना। आपका भाई आता है और आपको बोले कि भाई मम्मी ने ना चॉकलेट रखी है फ्रिज में दो, तो आपका भाई अगर बोले कि मैंने तो खा ली दोनों, तो आप ये तो बोलोगे ना क्या एक भी नहीं बची। तो वो इसी तरीके से वो मिमी भी रिएक्शन करती है और वो कहती है क्या एक भी नहीं बची, तुमने चारों की चारों खा ली, इसका मतलब। अब कोको कहता है सॉरी मिमी मैंने सब खा ली। वो कहता है सॉरी मुझे माफ़ करो और मैंने सब रोटियां खा ली। अब वो क्या करता है, एक्टिंग करता है। वो अपने हाथ से पेट को मलते हुए, पेट पर ऐसे हाथ घुमाते हैं ना जब बच्चे ज़्यादा खाना खा लेते हैं, तो चार रोटियां थी तो उसने पेट पर ऐसे हाथ घुमाया, पेट एकदम से भर गया है, लगता है आज तो दोपहर का खाना भी नहीं खाया जाएगा, ठीक है। अब वो बहाना करता है कि मेरा पेट बहुत ज़्यादा भर गया, मैंने तो चार रोटियां खा ली हैं और ऐसे लग रहा है आज तो दोपहर में भी खाने की ज़रूरत नहीं है।
अब मिमी क्या कहती है, बहुत बुरी बात, क्योंकि उसकी मनपसंद रोटियां थी। मेरी माँ ने केले के पापड़ बनाए थे, मैंने सोचा तुम्हारे साथ बांट कर खाऊंगी। मैं चार पापड़ लाई हूँ, दो तुम्हारे लिए और दो अपने लिए। सोचा था तुम्हारी चावल की रोटियां और मोटे पापड़ दोनों का बढ़िया नाश्ता होगा। अब देखिए, जैसे ही कोको की माँ ने बताया होगा उसको रास्ते में मिमी को कि मैंने कोको के लिए चार चावल की रोटियां बनाई हैं, अलमारी में रखी हुई हैं। तो मिमी की मम्मी ने उस दिन केले के पापड़ बनाए थे। तो मिमी ने क्या सोचा, मिमी ने चार पापड़ लिए घर से और वो कोको के घर आ गई। उसने सोचा केले के पापड़ और चावल की रोटियों के साथ मिला करके हम दोनों खाएंगे, है ना। दो कोको खा लेगा, दो मैं खा लूँगी, और ऐसे ही दो रोटियां कोको खा लेगा और दो मैं खा लूँगी। तो मिमी कागज़ का बंडल खोलती है और पापड़ निकालती है। वह उन्हें एक तस्तरी में डालकर मेज़ पर रख देती है। मिमी ने क्या किया, वो फॉइल पेपर में से, कागज़ में से वो अपने जो केले के पापड़ थे वो निकाले और उनको प्लेट में डाल करके मेज़ पर रख दिया। मिमी कहती है गर्मा गर्म है और स्वादिष्ट भी, ठीक है, केले के पापड़ बहुत अच्छे होते हैं और मिमी की मम्मी तो बनाती भी बहुत अच्छी थी। तुम्हारी भी क्या बदकिस्मती है कि तुम्हारा पेट बिल्कुल भरा हुआ है और तुम कुछ भी नहीं खा सकते। अब देखिए, उसको तो लग, उसको थोड़े ना पता था कोको झूठ बोल रहा है, तो वो कह रही है तुम्हारी है ना, तुमने गलत कर दिया, तुमने जल्दी खाना खा करके गलत कर दिया, और वैसे भी तुमने चार रोटियां खा ली हैं, तो इसका मतलब तो चार रोटी खाने के बाद तो बच्चे के पेट में थोड़ी ना जगह रहती है। तो वो यही बोलती है, इसीलिए बोल रही है वो कि तुम्हारा तो पेट भरा हुआ है, तुम तो खाओगी नहीं। कोको पापड़ को देखकर होठों पर जीभ फेर कर स्वगत, स्वगत यानी कि मन में सोचता है। अब देखिए, अब उसने झूठ बोला था तो मिमी ने सोचा कि उसका पेट सच्ची में भरा हुआ है, तो लेकिन उसको भूख लगी थी बहुत जोर की, है ना, उसके तो मुंह में पानी आ रहा था चावल की रोटियां खाने के लिए, और पापड़ देख करके उसको और भी अच्छा लगा कि मुझे भी पापड़ खाने को मिले। लेकिन उसने झूठ बोला था कि मेरा पेट भरा हुआ है, तो मिमी ने बोला तुम तो खाओगे नहीं, ठीक है, लेकिन वो जीभ फेर रहा था होठों पर, यानी कि उसको बहुत भूख लगी थी और वो मन ही मन सोच भी रहा था, मैंने बड़ी गलती की जो उसे बताया कि मेरा पेट भरा हुआ है। अब वो सोच रहा है अरे मैंने तो गलती कर दी, इसको बताना नहीं चाहिए था कि मेरा पेट भरा हुआ है, ताकि ये पापड़ मुझे दे देती। लेकिन मैं समझता हूँ कि वह चारों पापड़ तो खा नहीं सकती, इसलिए शायद दो मेरे लिए छोड़ जाए, ठीक है। अब वो सोचता है झूठ तो मैंने बोल दिया, पर कोई बात नहीं, अपने मन में सोच रहा है कोको ये, कोई बात नहीं, चार पापड़ तो वो खाएगी नहीं, है ना, केले के पापड़ उसकी मम्मी ने बहुत मोटे मोटे बनाए थे, तो वो सोचता है चार पापड़ तो ये खाएगी नहीं, ये तो दो खाएगी, दो में इसका पेट भर जाएगा, तो दो जो बचेंगे वो मेरे लिए ही छोड़ के जाएगी, कोई बात नहीं। मिमी एक पापड़ उठाकर क्या इन्हें निगलने के लिए चाय है, तो वो कहती है कि क्या चाय बना रखी है इनके साथ खाने के लिए। कोको हाँ हाँ अलमारी पर है, मैं ले आता हूँ। अब कोको देखिए अलमारी पर उसकी मम्मी ने चाय रखी थी केतली में डाल करके, तो वो कहता मैं ले आता हूँ।
कोको चाय की केतली और दो कप उठा लाता है, मिमी एक कप में चाय डाल लेती है, ठीक है, वो अपने लिए चाय डाल लेती है, वो सोचती है कोको का पेट भरा हुआ है तो वो उसके लिए नहीं डालती। मिमी, तुम तो चाय पियोगे नहीं, पेट भरा हुआ है, वो फिर से बोल देती है कि तुमने तो बोला मैंने चार रोटियां खा ली हैं तो तुम्हारा ज़्यादा पेट भरा हुआ है, तुम तो चाय पियोगे नहीं, तो इसीलिए उसने सिर्फ अपने लिए चाय डाली। कोको सौगत, सौगत यानी कि मन में सोचता है, मेरा पेट भूख से गुड़गुड़ कर रहा है, भगवान करे मिमी को यह गुड़गुड़ ना सुनाई दे। देखिए आपको पता है ना, पेट में जब ज़्यादा भूख लगी हो, बहुत ज़ोरों की भूख लगी हो, तो क्या करता है, पेट में गुड़ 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 की आवाज़ आती है, ठीक है। तो वो उसके पेट में भी ऐसे ही केले के पापड़ और चावल की रोटियों को देख करके गुड़ गुड़ की आवाज़ आ रही थी, तो वो सोच रहा है कि मिमी को ये आवाज़ सुनाई नहीं देनी चाहिए। लेकिन कई बार आपने देखा है, अगर आपके पेट से गुड़गुड़ की आवाज़ आ रही है तो मम्मी पास में बैठी होती है, बोल देती है ना, पेट में गुड़गुड़ गुड़गुड़ हो रही है, भूख लगी है क्या, ठीक है। अब मिमी पापड़ खाते हुए, मिमी पापड़ खा रही थी, ये कैसी आवाज़ है, मिमी ने आवाज़ सुन ली तो वो कह रही है ये कैसी आवाज़ है। कोको कहता है आवाज़, कैसी आवाज़, वो बहाना करता है जैसे उसने कुछ सुना ही नहीं है, कह रहा है कैसी आवाज़। मिमी कहती है हल्की सी गड़गड़ाने की आवाज़ है, ये फिर हुई, तुमने सुनी? वो फिर से जैसे आवाज़ होती है वो कह रही है फिर से हुई आवाज़, तुमने सुनी? कोको कहता है ये, अब वो फिर से झूठ बोलेगा, है ना, छुपाना चाहता था वो अपने पेट की गड़गड़ाहट को कि वो भूखा है। हमारे घर में चूहा घुसाया वही आवाज़ करता है। वो कह रहा है कि हमारे घर में एक चूहा है और वो इधर उधर उछल कूद करता है, इसलिए आवाज़ आ रही है, ठीक है। और इतने में फिर से दरवाजे पर कोई दस्तक देता है, फिर से कोई दरवाजे को खटखटा देता है, ठीक है। तो आज इस वीडियो में हम यहीं तक पढ़ेंगे। अगली वीडियो में हम बाकी का भी नाटक के बारे में पढ़ेंगे कि आगे क्या हुआ था। लेकिन इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, क्योंकि अगर मैं पूरा करवाऊंगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो आप यहाँ तक नाटक को आप, मुझे लगता है कि बहुत मज़ा आया होगा सुन करके। तो अगली वीडियो का आप इंतज़ार कीजिए और फिर आपको नाटक पूरा सुनने को मिलेगा।
बच्चों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि आगे आ, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।